नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बड़ी Breaking News आनी है और जो आ चुकी है अभी मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं चीनी शेयर्स को, शुगर स्टॉक्स को। और ये स्टॉक्स बीते हफ्ते में बड़े एक्शन में रहे हैं। बड़ी फॉल, बड़ी पिटाई देखी है इन्होंने और एक बाउंस बैक भी हल्का फुल्का देखा है। लेकिन इस बीच में जो इन सबके लिए हुआ है, यानी चीनी कंपनियों के लिए जो हुआ है वो काफी खराब हुआ है। शुरू से शुरू करते हैं ताकि अगर आपको शुरुआत का पता नहीं है तो पता चल जाए। अभी का बता दूंगा तो पूरी चीज समझ में नहीं आएगी। स्टोरी का एंड पार्ट बता दिया, स्टोरी पता नहीं है तो क्या मजा। तो शुरू से शुरू करते हैं। देखिए, चीनी कंपनियां जो हैं, जितनी भी ये शुगर कंपनियां, शुगर स्टॉक्स हैं, इनकी मोटा मोटी तौर पे तीन इनकम के सोर्सेज हैं करंटली। क्या है करंटली तो नहीं बोलूंगा, तीन इनकम के सोर्सेज थे, ठीक है जी। नॉर्मली ये तीन इनकम के सोर्सेज से ही, मतलब इन तीन सोर्सेज से इनकम करती हैं कंपनियां। कौन से तीन इनकम के सोर्स हैं? पहला तो चीनी कंपनी है, तो आप और हम सबके घर में चीनी है, हर जगह चीनी है, तो वो चीनी बिक्री से पैसा आता है, पहले ही सबसे बड़ी इनकम, ठीक है, सबसे बड़ी गलत जवाब है, लेकिन पहला सोर्स सबसे बड़ी बात। दूसरा सोर्स, यही चीनी विदेश में बेचते हैं ये लोग और उससे पैसा आता है, और उससे बढ़िया पैसा आता है, क्योंकि विदेश में चीनी महंगी है और भारत में सस्ती है। विदेश भेजते हैं यानी एक्सपोर्ट करते हैं, उससे बड़ा मुनाफा कमाते हैं। और तीसरी इनकम जो शुरू हुई थी इनकी, वो Ethanol, यानी कि चीनी से शुगर केन, गन्ने के जूस से Ethanol बना के ये बेच रहे थे, और Ethanol का प्राइस काफी महंगा है चीनी के कंपैरिजन में, तो इनका बड़ा मुनाफा हो रहा था। और इसीलिए आपने देखा कि जो चीनी के शेयर के प्राइसेस लगभग सौ रुपए पे थे, वो चार सौ रुपए पे आए हैं, ठीक है जी। ऑन एन एवरेज चार गुना हो गए सारे शेयर बीते तीन सालों में। क्यों? यही रीजन था। आप कहोगे भाई बाजार भी तो बढ़ गया, सब हो गया, लेकिन चीनी शेयर्स ना ज्यादा चलते नहीं है, क्योंकि रेगुलेटेड मार्केट है बहुत ज्यादा। रेगुलेटेड मीन्स इस पे गवर्नमेंट कभी भी कुछ भी करती है, तो ये शेयर्स ज्यादा चलते नहीं है। लेकिन ये बीते समय में भागे हैं, उसके पीछे का रीजन यही है क्योंकि ये Ethanol बना रहे थे और मुनाफा कमा रहे थे। अब सरकार ने क्या किया है वो समझ लो। अक्टूबर आपको याद होगा, दिवाली से एक महीने पहले सरकार ने कहा कि देश का बड़ा त्योहार है, सबसे बड़ा त्योहार है, और इस त्योहार पे चीनी की डिमांड तो बढ़ती ही बढ़ती है, क्योंकि मिठाइयां, मिठाई ज्यादा बनती हैं, मिठाई ज्यादा बनेगी, कैसे बनेगी? मिठाई में ही मिठास है और मिठास बिना चीनी के नहीं आती है। तो चीनी का प्रोडक्शन तो है, और अगर गलती से भी ये एक्सपोर्ट कर दिया इन्होंने, बाहर भेज दिया, तो देश में चीनी कम ना पड़ जाए, और देश में चीनी कम पड़ी तो चीनी के दाम ऊपर चले जाएंगे, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन हिल जाएगा पूरा। तो सरकार ने कहा कि एक्सपोर्ट बंद, ताला लगा दो, एक्सपोर्ट नहीं होगा अब तुमसे, एक्सपोर्ट नहीं करोगे आप, भारत में बेचो, ठीक है जी। तो तीन घर में से एक कमाई का घर बंद कर दिया सरकार ने। अभी पिछले हफ्ते खबर आई, सरकार ने कह दिया कि शुगर केन के जूस से Ethanol नहीं बनाओगे।
माफ कर देना दोस्तों। तो सरकार ने क्या कहा? सरकार ने कहा कि आप शुगर केन गन्ने के जूस से Ethanol नहीं बनाओगे तो दूसरे घर पे भी ताला लगा दिया। अब दो कमाई के बड़े जरिए सरकार ने बंद कर दिए तो चीनी शेयर्स में पिटाई पड़ी। अभी तीन, कल या परसों की खबर है जब सरकार ने कहा, चीनी कंपनियां सरकार के पास गई, उन्होंने कहा भैया कुछ तो राहत दो, हम बी हैवी मोलेसिस से जो चीनी Ethanol बना रहे हैं उस Ethanol का दाम ही बढ़ा दो, कुछ नहीं कर रहे, सब हमारा छीन लिया। तो अब ये क्या होता है वो भी समझिए। देखिए, शुगर केन के जूस से Ethanol बनता है तो डायरेक्ट Ethanol बनता है, चीनी नहीं बनता। वहीं दूसरे जो प्रोसेस है बी हैवी मोलेसिस का, उससे जब चीनी, उससे जब Ethanol बनता है तो Ethanol और चीनी दोनों बनती हैं। सरकार क्या चाहती है? सरकार चाहती है कि देश में चीनी कम ना हो जाए और देश में चीनी के दाम ना बढ़ जाएं, बस ये चाहती है सरकार। तो हम लोगों के लिए अच्छा है, पर ये सरकार बहुत चालू चीज होती है। सरकार ये सब इसलिए चाहती है क्योंकि इलेक्शन नजदीक है। इलेक्शन के समय पे अगर चीनी के दाम ऊपर गए तो हर घर में चीनी आ रही है, तो सबको दिखेगा इन्फ्लेशन बढ़ रहा है यार। आप नॉर्मल इन्फ्लेशन बढ़ा दो, लोगों को इतनी जल्दी समझ में नहीं आता, लेकिन ऐसा प्रोडक्ट जो सुबह शाम यूज हो रहा है, ऊपर से सर्दी वैसे ही चाय तीन बार बन रही है घर में लोगों के, तो चीनी के दाम बढ़ गए ना तो सबको पता चल जानी है, तो वो दिक्कत वाला विषय बन जाता है। तो सरकार बिल्कुल नहीं चाहती कि इतने बड़े इवेंट से पहले कुछ ऐसा इन्फ्लेशन हो जाए, तो सरकार ने कहा कि नहीं जी आप नहीं बनाओगे। तो अब इन कंपनियों ने सरकार से गुहार लगाई है कि हम जो आप कह रहे हो चीनी Ethanol दोनों बनता है जिस प्रोसेस से, वो प्रोसेस बना रहे हैं उसी में, तो आप शुगर के थोड़े दाम ही बढ़ा दो ताकि हमारी जेब पे भी कुछ आ जाए हमारी जेब में, अदरवाइज दिक्कत ज्यादा है। तो सरकार ने कल कहा था कि हम प्राइस रिवीजन पे बैठक करेंगे, कैबिनेट की मीटिंग होगी और फिर प्राइस रिवाइज करके सामने रखा जाएगा। इससे शुगर कंपनियां उछाल मारते हुए दिखी। अब फाइनल एग्जाम्पल आ जाता हुआ दिख रहा है। कम, सरकार ने कुछ बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है। ये सारी चीज मैंने इसलिए बताई ताकि आपको पूरी स्टोरी समझ में आए कि चल क्या रहा है और चीनी कंपनियों के बारे में शायद आपको बहुत अच्छी जानकारी भी मिली होगी। अब गवर्नमेंट की तरफ से अभी अभी जस्ट अनाउंसमेंट आई है, India government to allow mills to divert 1.7 metric ton sugar to make ethanol. India government to review sugar cane supply situation in a month और 2 मंथ। ये जो शुगर केन से सप्लाई हो रही है Ethanol की, इस, इसको लेकर भी विचार करेगी। साथ ही साथ India government to notify new rules on ethanol output from sugar. चीनी से जो Ethanol बन रहा है उसके नए रूल भी आ सकते हैं कि ये जो आउटपुट है उस पर अब आगे कैसा, आगे कैसे हमें जारी रखना है। तो अब अगले 1 से 2 महीने में चीनी कंपनियों के लिए बड़ी खबरें आएंगी। हो सकता है पॉजिटिव हो, हो सकता है नेगेटिव हो, बट ये चीनी शेयर्स बहुत रेगुलेटेड हैं, इसीलिए मैं कहता हूं अगर कमोडिटी प्ले कर रहे हो ना तो आपको बहुत कुछ कवर करना पड़ता है। अब आप देख लो चीनी को लेकर सरकार जिस दिन जो खबर, खबर कर दे उसी दिन 10% ऊपर या फिर नीचे। तो ये सारी चीजें आपको बहुत समझ में आनी चाहिए और इसीलिए इनको ना अपनी पोर्टफोलियो में एक छोटा हिस्सा देना चाहिए, क्योंकि पूरी पोर्टफोलियो अच्छे कर रही है, किसी दिन खबर की वजह से दस परसेंट क्रैश हो गए, पोर्टफोलियो खराब ना हो जाए, क्योंकि ये तो बड़ा मूव दे देते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ जरूर टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूँ ताकि आपको समझ में आती रहे। होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.